प्रश्नावली 6.4 का प्रश्न तीसरा कहता है आकृति में एक ही आधार। तो यहाँ पर आकृति को देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो आकृति ये बनी हुई है इसमें एक ही आधार जो बी सी है उस पर दो त्रिभुज बने हुए हैं, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज D B C. D B C जो ये आकृति बनी हुई है ए बी डी सी, इसमें बी सी पर दो त्रिभुज ए बी सी और डी बी सी बने हुए हैं। यदि ए डी यदि ए डी बी सी को ओ पर प्रतिच्छेद करे तो यहाँ पर दर्शाना है हमें कि जो एरिया त्रिभुज ए बी सी का बटे एरिया त्रिभुज डी बी सी का बराबर में हो ए ओ बटे डी ओ। ये हमें यहाँ पर सिद्ध करना है। तो यहाँ पर हमें दिया, हमें लिख देना है एक ही आधार बी सी पर दो त्रिभुज ए बी सी और डी बी सी बने हुए हैं तथा ए डी बी सी को ओ पर प्रतिच्छेद करती है। सिद्ध करना है हमें हमें लिख देना है एरिया त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया त्रिभुज डी बी सी बराबर ए ओ बटे डी ओ। ये हमें सिद्ध करना है, हमें लिख देना है। अब यहाँ पर हम इसकी सीधे उपपत्ति कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम उपपत्ति में देखेंगे तो दोनों त्रिभुजों, इनमें जो त्रिभुज ए बी सी और डी बी सी हैं इसमें हम थोड़ी सी रचना कर लेंगे, क्योंकि हमें पहले तो सीधा सीधा क्षेत्रफल ही निकालना है त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल और डी बी सी का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर थोड़ी सी रचना कर लेते हैं। जो बी सी भुजा है उस पर एक ए ई लंब डालते हैं और बी सी भुजा पर ही डी एफ एक लंब डालते हैं। तो यहाँ पर हमने ए ई लंब डाल दिया, चूँकि लंब डाला है तो यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बनेगा यहाँ पर। अब डी एफ लंब डाल देते हैं बी सी भुजा पर ही, तो यहाँ पर डी एफ लंब डाल दिया, यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बनेगा। अब यहाँ पर निकाल लेते हैं त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल और डी बी सी का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर एरिया त्रिभुज ए बी की ए बी सी का क्षेत्रफल बटे एरिया त्रिभुज डी बी सी का क्षेत्रफल। ए बी सी जो त्रिभुज है उसमें आधार है बी सी और लंब है ए ई। त्रिभुज ए बी सी की बात कर रहा हूँ मैं, तो उसमें आधार बी सी है और लंब हो जाएगा ए ई। और जो त्रिभुज डी बी सी है, जो नीचे वाला त्रिभुज, ये हमने क्षेत्रफल जो अनुपात में बटे में लिया है डी बी सी, इसका भी आधार बी सी है लेकिन लंब है डी एफ। तो यहाँ पर इन दोनों का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर जो त्रिभुज ए बी सी है, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, तो एक बटे दो गुणे आधार, त्रिभुज ए बी सी का आधार बी सी है तो आधार गुणे ऊंचाई, ऊंचाई है ए ई, तो यहाँ पर ए ई लिख दिया। अब यहाँ पर त्रिभुज डी बी सी का क्षेत्रफल निकालते हैं तो उसका भी वही फॉर्मूला होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, तो डी बी सी का भी आधार बी सी है और ऊंचाई हो जाएगी इसकी डी एफ।
तो इस प्रकार हमने यहाँ पर क्षेत्रफल निकाल लिया। अब यहाँ पर एक बटे दो से एक बटे दो कैंसिल हो जाएगा, बी सी से बी सी कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर बचेगा एरिया त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया त्रिभुज डी बी सी बराबर ए ई बटे डी एफ। तो यहाँ पर ये ज्यों का त्यों लिख दिया हमने यहाँ पर एरिया त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया त्रिभुज डी बी सी। अब यहाँ पर बचेगा ए ई बटे डी एफ। इसे समीकरण नाम दे देते हैं एक। अब यहाँ पर समीकरण हमने एक नाम दे दिए। अब लेते हैं त्रिभुज ए ई ओ व त्रिभुज डी एफ ओ में। तो यहाँ पर ले लेते हैं हम दोनों त्रिभुजों को। अब त्रिभुज ए ई ओ व त्रिभुज डी एफ ओ को। अब त्रिभुज ए ई ओ व त्रिभुज डी एफ ओ में जो हमने रचना करके त्रिभुज बनाया था ए ई ओ और डी एफ ओ, तो इन दोनों त्रिभुजों को लेंगे और इन दोनों त्रिभुजों को हम समरूप कर देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर देखेंगे दोनों त्रिभुजों तो कोण ई कोण एफ के बराबर है, कोण ई बराबर कोण एफ है, क्योंकि यहाँ पर नब्बे अंश है प्रत्येक कोण। रचना से जो हमने रचना करी थी, जो हमने लंब डाले थे ए ई और डी एफ बी सी भुजा पर, तो यहाँ पर नब्बे अंश बन रहा था, तो कोण ई कोण एफ के बराबर हो जाएगा। और जो कोण ओ है ये वाला कोण ए ओ ई, वो कोण डी ओ एफ, ये ये कोण कहलाते हैं हमारा शीर्षाभिमुख कोण। तो यहाँ पर कोण ए ओ ई बराबर कोण डी ओ एफ, ये वाला कोण, ये वाले कोण, ये कहलाते हैं हमारे शीर्षाभिमुख कोण। तो यहाँ पर लिख दिया शीर्षाभिमुख कोण। अब यहाँ पर दो कोण बराबर हो गए, तो त्रिभुज ए ई ओ और डी एफ ओ समरूप हो जाएंगे कोण कोण समरूपता से, इसीलिए त्रिभुज ए ई ओ समरूप त्रिभुज D F O angle angle समरूपता से। अब जब यहाँ पर दोनों त्रिभुज समरूप हो गए तो उनकी भुजाएं एक ही अनुपात में हो जाएंगी। तो यहाँ पर भुजाएं इस प्रकार होंगी कि ए ई बटे डी एफ बराबर ए ओ बटे ओ डी। तो यहाँ पर इस प्रकार हम यहाँ पर एक ही अनुपात में भुजाओं को कर देते हैं। ए ई ए ई बटे डी एफ हो जाएगा। एक ही अनुपात में हमें करना है, तो यहाँ पर इन त्रिभुजों में ही देख लेंगे। ए ई लिया हमने ये दोनों, तो यहाँ लिया डी एफ बराबर का चिन्ह लगा। अब लिया ए ओ, ए ओ लिया एक छोड़ करके ए और ओ लिया, तो यहाँ लेंगे डी ओ बटे में डी ओ। अब इसे समीकरण नाम देते हैं दो। अब यहाँ पर गौर से देखेंगे समीकरण एक और समीकरण दो को। समीकरण एक ये है, समीकरण दो ये है। तो यहाँ पर है ए ई बटे डी एफ और यहाँ पर भी है ए ई बटे डी एफ। तो इस ए ई बटे डी एफ की जगह पर हम ए ओ बटे डी ओ लिख देंगे। यहाँ पर ए ई बटे डी एफ की जगह पर ए ओ बटे डी ओ ये लिख देंगे यहाँ पर। तो हमें जो सिद्ध करना था वो आ जाएगा कि एरिया त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया त्रिभुज डी बी सी बराबर ए ओ बटे डी ओ। चूँकि इसकी जगह पर हम ए ओ बटे डी ओ को ये वाला लिख देंगे तो यहाँ पर सिद्ध हो जाएगा। तो यहाँ पर समीकरण एक में यहाँ पर लिख देते हैं ए ओ बटे डी ओ यहाँ पर। तो यहाँ पर अतः एरिया त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया त्रिभुज डी बी सी बराबर ए ओ बटे डी ओ डी ओ। ये हमें, यही हमें सिद्ध करना था। तो यहाँ पर जो हमें सिद्ध करना था तो वो सिद्ध हो गया। तो यहाँ पर आप इस प्रश्न को अच्छी तरह से नोट कर लीजिए।